Hello friends, welcome to our channel. मैं MG Manish Guru, GS teacher from Patna Bihar. वैसे मैक्सिमम लोग जानते हैं कि हम जो है पटना से हैं और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आपका Group-D का परीक्षा जो है कब तक होगा, एग्जैक्ट आपका जो है एग्जाम डेट, Group-D का आपका एग्जैक्ट एग्जाम डेट, और जो कि बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूजन में है। मतलब डेली देखिएगा तो हमारे पास वही कॉल और मैसेज आता है कि सर Group-D का एग्जाम जुलाई में होगा या नहीं होगा, सर ये सर कंफर्म बताइए। और ये रेलवे बोर्ड की तरफ से भी ये गलती किया जा रहा है कि अभी तक जो है इसके ऊपर, क्योंकि स्टूडेंट कंफ्यूजन में कि एसएससी एमटीएस का एग्जाम है तो स्टूडेंट कंफ्यूजन में है कि आपका Group-D का एग्जाम जुलाई में होगा या नहीं होगा। और दूसरा जो है आपका NTPC का, NTPC का आपका CBT-2 जो है आपका वो कितने दिन एग्जाम चलेंगे और आपका कौन से लेवल का कब एग्जाम होगा, Admit Card आपका कब तक आएगा, ठीक है। तो इसी पे हम लोग पूरा डिटेल से आपका बात करेंगे। और ये कैसे पता चला, तो सभी को पता है कि वैसे हम पटना से हैं, तो हम जो रेलवे बोर्ड जब पटना गए थे तो वहाँ पे जो है हमें हम मिलने गए थे वहाँ के चेयरमैन से या फिर सेक्रेटरी से, लेकिन वहाँ पर जो है उस समय नहीं थे, कोई मीटिंग में होंगे या फिर कुछ भी होगा, तो वहाँ के अधिकारी से जो है बात हुआ है और उसी पे जो उनका उनसे बात हुआ तो यही सब कहा गया। और अभी आप देखे होंगे कि अभी रिसेंटली में जो चर्चा में चल रहा है, रिसेंट का न्यूज़ भी है कि प्रधानमंत्री जी का भी ऑर्डर आया कि आपका एसएससी का, एसएससी का, फिर आपका रेलवे का और आपका बैंक का, या फिर जितने भी आपका गवर्नमेंट जॉब है आपका, उसको क्लियर करना है। एकदम प्रधानमंत्री का स्ट्रिक्टली ऑर्डर आया है कि एकदम क्लियर करना है। और आप लोग जानते भी हैं 2024 में इलेक्शन भी है, तो इसी के ऊपर पूरा हम लोग डिटेल से बात करते हैं सब कुछ। और ये आप देख रहे हैं, ये जो आपका नोटिस आया हुआ था इसी के ऊपर, जैसे सबसे पहले तो आप ये नोटिस को देखिए, ये नोटिस आपका किस चीज़ का था, ये नोटिस आपका आया हुआ था तेईस तीन, आपका जिस हिसाब से है तेईस तीन को आपका नोटिस आया था कोरिजेंटम, क्योंकि बहुत लोग कंफ्यूजन में है तो हम भी सोचे कुछ डाटा के साथ आपको दिखाते हैं। तेईस तीन को आपका आया था और बोला गया था आपका NTPC का रिवाइज रिजल्ट आपका फर्स्ट अप्रैल वीक में आ जाएगा। फर्स्ट वीक में क्या, ये क्या आपका मार्च में ही आ गया। तो अब जो है रेलवे अब नहीं चाहता कि आप डीले करें, क्योंकि देखिए सबसे बड़ा मेन मुद्दा जो हम आपको क्लियरली बता दें कि आपका इलेक्शन जो है, जो एकदम रियल बात है, इलेक्शन जो है आपका एकदम 24 का जो है एकदम नजदीक है, आपका वैकेंसी भी आना चालू होगा, तो अब आपका एग्जाम डिले में बिल्कुल भी नहीं होगा। तो आपका मार्च में आ गया। और NTPC CBT-2 का और Group-D का भी बात करेंगे सब कुछ कब होगा, लेकिन सबसे पहले क्या है देखिए कि आज जो है आप लोग के लिए ये जो है इसको देख लीजिए जरा सा। ये देखिए कि एक जो है हॉलीवुड का तरफ से फ्री मॉक टेस्ट आया हुआ है आपका 9 और 10 अप्रैल को है एसएससी सीजीएल टायर 1 का और NTPC CBT-2 वाले स्टूडेंट दीजिएगा, NTPC CBT-2 वाले दोनों मॉक टेस्ट बिल्कुल भी फ्री है। साथ में क्रैक एमटीएस आपका सब कुछ है, अटेम्प्ट फ्री मॉक टेस्ट को लगा लीजिएगा। और SSC CGL final phase of test आपका, इसको आपको रजिस्टर भी कर लीजिएगा, अटेम्प्ट भी दीजिएगा, एकदम फ्री है सब कुछ। आपका अटेम्प्ट नाउ पे जाके क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। और ये जो देख रहे हैं क्या क्या मिलेगा आपको, क्रैक एसएससी एमटीएस, आपका test based on latest pattern, all India standard और आपका डिटेल सॉल्यूशन एनालिसिस, और इंग्लिश हिंदी बोथ लैंग्वेज में आपका अवेलेबल है। और पूरा ये जो आपका फ्री मॉक टेस्ट है इसका वीडियो का डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दे देंगे, वहां से आप इसको कर लीजिए। अब आइए जरा सा हम लोग यहाँ पे, अब देखिए आपका यहाँ तक तो क्लियर हो गया कि आपका जो है मार्च में आपका एग्जाम आ गया है, पहले ही रिजल्ट आ गया। अब कहा गया है कि CBT-2 पे लेवल में Group-D का भी हम बाद में लास्ट में बात करते हैं क्या क्या हुआ। Second stage CBT four, CBT-2 pay for level 6 make आपका कब होगा, तो मैं आपका देख लीजिए मई में होगा आपका 2022, और इसका लेके भी आप लोग को जरा सा हम बता दें, बिल्कुल भी आप कंफ्यूजन में मत रहिए, आपका हंड्रेड परसेंट आपका दो मंथ एग्जाम चलेगा, दो मंथ आपका एग्जाम चलेगा NTPC का आपका सीबीटी टू। सीबीटी टू क्यों? क्योंकि आपका आरआरबी वाइज होगा, आपका आरआरबी वाइज होगा, बोर्ड वाइज होगा और आपका लेवल वाइज होगा, पांचों लेवल का आपका जो है लेवल वाइज आपका होगा। इस चीज को आप लोग ध्यान दीजिए। आपका दो मंथ तक लगातार मई और जून आपका एग्जाम जो होगा, ठीक है, मई और जून होगा, और ज्यादा दिन में नहीं, मई का फर्स्ट वीक से सेकंड वीक के अंदर में आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, मई का फर्स्ट और सेकंड वीक। और आपको सभी को पता है कि Admit Card कब आता है, तो Admit Card दस दिन पहले, दस दिन पहले आपका टेन डेज बिफोर आपका Admit Card भी आना स्टार्ट हो जाएगा। Admit Card नहीं आता है आपका, Admit Card का हम बता दें, Admit Card तो आपका चार दिन पहले आता है, लेकिन आपको सिटी इंटीमेशन बता दिया जाता है दस दिन पहले, सिटी इंटीमेशन आपका दस दिन पहले बता दिया जाता है। तो ये आप एकदम कंफर्म हो जाइए कि मई और जून आपका पूरा लगातार चलेगा एग्जाम। सबसे पहले सभी को पता है, यहाँ पे दे ही दिया है कि आपका लेवल सिक्स का एग्जाम सबसे पहले होगा, लेवल सिक्स का, उसी के धीरे धीरे करके लेवल फाइव, लेवल फोर, इसी हिसाब से आपका एग्जाम होगा। और दस दस दिन पहले आपको सिटी इंटीमेशन दिखा देगा, चार दिन पहले आपको Admit Card दे देगा। और ये कैसे आप कह सकते हैं, क्योंकि देखिए अब आइए जरा सा इसका देखिए, ये देखिए पच्चीस तारीख को ये आपका आया और आपका रिजल्ट जो है एकदम टाइम से आ गया। अब देखिए ये जो कॉरिजेंडम रिसेंटली आपका आया हुआ है सात चार को आया है, और ग्रुप डी में भी आपका बिल्कुल भी देरी नहीं है, क्योंकि अब ग्रुप डी को भी काफी दिन हो गया, एक एक वैकेंसी को इतना दिन, दो हज़ार चौबीस में इलेक्शन है, हम बार बार इस चीज को रिपीट करें क्योंकि ये बहुत बड़ा मुद्दा है। और नरेंद्र मोदी जी का भी जो है बयान आ गया कि हर एक वैकेंसी को, जितना भी वैकेंसी है सबको जो है जल्दी से जल्दी क्लियर करना है। तो आपका ग्रुप डी का एग्जाम जो है कब तक स्टार्ट होगा, तो सभी को पता है कि जो आपका जो ये डेट दे दिया है, देखिए यहाँ पे जो डेट दिया है ये ग्रुप डी के लिए आपका क्या डेट दिया है, यहाँ पे आपका दिया दिया था है ना, जुलाई में आपका, जुलाई में, अच्छा हाँ इधर जुलाई ऑनवर्ड जो है आपका, तो बिल्कुल आपका हंड्रेड परसेंट पूरा आपको एकदम कह रहे हैं हंड्रेड परसेंट आपका जुलाई में आपका एग्जाम हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट आपका जुलाई में एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। अब कहिएगा एमटीएस का भी तो एग्जाम है, तो एमटीएस का आपका अलग है, एमटीएस का आपका टीसीएस कंडक्ट करवा रहा है और ग्रुप डी का आपका एनएसईआईटी जो है कंडक्ट करवा रहा है। और एनएसईआईटी के पास ऐसा जवाब भी था कि हमारे पास काफी सारा सेंटर है, तो इससे बिल्कुल भी आपको बाधा नहीं होगा। देख लीजिए मई में तो आपका मई जून आपका एग्जाम चलेगा NTPC सीबीटी टू का, इसलिए आपका दो मंथ का यहाँ पे गैप भी लिया गया है। हर एक लेवल वाइज होगा, हर एक इसके वाइज होगा, और आपका जुलाई में हंड्रेड परसेंट आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। इस चीज को पूरा जो है अपने तरफ से विश्वास रखिए और ये कीजिए। और हम जो है कोशिश कर रहे हैं, जो अधिकारी से भेंट हुआ था, लेकिन अब जो है हम कोशिश करेंगे कि हम दोबारा जाए उनके पास, और जब हम मिलेंगे तो उनसे जो या तो सेक्रेटरी से और नहीं तो चेयरमैन सर से मिलने का कोशिश करेंगे। और इसमें जो है एक एग्जैक्ट एक नोटिस आ जाना चाहिए कि इतने तारीख से ग्रुप डी का एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। जितना हमसे सपोर्ट होगा हम अपना पूरा सपोर्ट आपके साथ हैं और हमेशा रहेंगे। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, कोई भी स्टूडेंट नए हैं तो आप लोग जरा सा सपोर्ट दिखाइए, नए वाले कोई भी स्टूडेंट है सपोर्ट दिखाइए, जरा सा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फ्रेंड को भी सजेस्ट कीजिए कि अपना प्यार और सपोर्ट दिखाइएगा तो हमें और भी काम करने में हम और भी आपका ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कर पाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।